Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं Avengers के 52 पार्ट में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम अभी तक देख चुके हैं, एक मल्टीवर्सल मास्टर्स ऑफ इविल की टीम बनाई गई है जिसमें कि अलग रियलिटीज के सबसे खतरनाक विलेन हैं। वो और पावर पाने के लिए काफी वर्ल्ड का विनाश कर चुके हैं। उनके खिलाफ कुछ रियलिटी होपिंग डेथलॉक खड़े होते हैं जिसको कि किसी रहस्यमय अवेंजर प्राइम में भेजा है। मास्टर ऑफ इविल की टीम अभी अर्थ 616 में पहुंच चुकी है, जो कि घर है Avengers का। कुछ विलेन ने एसगार्ड में जाके iron man, इको, thor और डेथलॉक्स पे अटैक किया है। Starbrand बच्ची जिसका नाम ब्रांडी रखा गया है, उसको Avengers ने पाला पोसा है। कुछ टाइम पहले रियलिटी रैप की वजह से वो थोड़ी बड़ी हो गई है, उसकी शक्तियां भी बढ़ गई हैं और उसका एटीट्यूड भी गुस्से वाला हो गया है। तो यहाँ captain america ने अपने साथी सोल्जर का कॉफिन उठाया होता है। यहाँ वो उसकी पत्नी से बातचीत करते हैं। वो कहते हैं कि आपका पति बहुत ही अच्छा आदमी था। तो वो लेडी कहती है थैंक यू सन, वैसे तो मेरी आंखें भी कमजोर हो गई हैं, बट मुझे लगता है कि मैं तुम्हें जानती नहीं हूँ। तो कैप्टन कहते हैं मैं आपके पति के साथ युद्ध में गया था। तो वो लेडी कहती हैं तुम्हें कोई गलतफहमी हो गई है, उन्होंने तो वर्ल्ड वॉर टू लड़ा था। तो कैप्टन कहते हैं हाँ, उन्होंने बहुत ही बहादुरी से लड़ा था। तो वो लेडी कहती हैं मैं चाहती थी कि मेरे पति का कॉफिन उठाने के लिए उसके साथी हों, बट उसके सभी बूढ़े दोस्त तो पहले ही जा चुके हैं। तो कैप्टन कहते हैं सभी नहीं गए मैम, आप चिंता मत कीजिए, मैं उठा के ले जाऊंगा। तो यहाँ ब्रांडी और Captain Marvel भी होते हैं। वो Captain Marvel को कहती है मुझे तो ये समझ नहीं आता कि हम यहाँ हैं क्यों। तो Captain Marvel कहते हैं हम इसको रिस्पेक्ट देने के लिए आए हैं। तो वो कहती है हम तो इसको जानते भी नहीं। तो Captain Marvel कहती है हाँ जानते तो नहीं है, बट जो जानता है उसने हमें आने के लिए कहा है। तो जब captain america तुम्हें कहीं आने के लिए कहे तो तुम्हारा जवाब यस या नो नहीं होना चाहिए, तुम्हें यह कहना चाहिए कि हमें कब आना है। तो वो खींचते हुए कहती है हम यहाँ से कब जाएंगे। तो Captain Marvel उसको कहती हैं मुझे तो लगा था कि तुम्हें Avengers माउंटेन से बाहर आके अच्छा लगेगा, क्योंकि वो खोंशु वाले इंसिडेंट के बाद तुमने वर्ल्ड को देखा ही नहीं ना, तब तो तुम वैसे भी एक छोटी बच्ची थी, या शायद तुम मुझे कुछ बताना चाहती हो। तो यहाँ हमें कुछ हफ्तों पहले का सीन दिखाया जाता है। यहाँ कुछ एलियन अपने शिप की ओर भाग रहे होते हैं। यहाँ एक एलियन अपने साथियों को कहता है हमारे धरती के मिशन का भांडा फूट गया है, किसी ने हमें ढूंढ लिया है, वो जो भी है उसको रोका नहीं जा सकता, वो चीज हमारे साथियों को फाड़ते हुए निकल गई। तो हम देखते हैं कि ये Starbrand होती है जो उनके शिप को फाड़ते हुए निकल जाती है। तो यहाँ वो Captain Marvel को जवाब देती है मेरा जन्म धरती को एलियन स्कम से बचाने के लिए हुआ है, तो तुम क्रीज से प्यार करने वाली, मुझे नहीं लगता जो मैं तुम्हें बताऊंगी वो तुम्हें अच्छा लगेगा। तो Captain Marvel उसको कहती हैं तुम शांत हो जाओ हाफ पेंट, कुछ हफ्ते पहले Avengers तुम्हारे डायपर को चेंज करते आए हैं। तो तभी वहाँ captain america भी आते हैं। वो कहते हैं बहुत बढ़िया तुम दोनों आ गई, मुझे ये टाउन में इस काम के लिए आना था, तो मुझे लगा कि ये काम भी अभी हो जाना चाहिए, चलो हमें यहाँ काफी कुछ देखना है। तो वो उन्हें काना सिटी में ले जाते हैं। वो उनको एक टूटे हुए घर के पास लेके जाते हैं। तो ब्रांडी captain america को कहती है आप हमें ये दिखाने के लिए लाए हैं। तो captain america कहते हैं हाँ ये तुम्हारे लिए है ब्रांडी। तो वो कहती है मुझे तो आसपास।
कहीं भी एक भी एलियन की स्मेल नहीं आ रही, तो तुम मुझे यहाँ क्यों लेके आए हो कैप्टन? तो captain america कहते हैं ये तुम्हारी माँ का घर था। तो वो कहती है क्या मेरी माँ? तो captain america कहते हैं उसका नाम था सुजैन सेल्बी, उसकी फैमिली यहाँ सर्बिया से आई थी 1902 में। उन्होंने यही नदी के पास काम किया। सुजैन का जन्म इसी घर में हुआ था, जैसे कि उसका माँ का भी हुआ था। वो यहीं रही जब तक उसकी जॉब नहीं गई। उसके बाद उसने वही किया जो उस हालात में सभी लोग करते। वो अच्छी लाइफ के लिए बॉर्डर से बाहर चली गई। वो शियार इंपीरियम के बॉर्डर में चली गई। वहाँ उसके पास डॉक्यूमेंट ना होने की वजह से बॉर्डर पेट्रोल वालों ने उसको पकड़ लिया। उसे रेवन स्टार की जेल में भेज दिया गया, जबकि उसके बच्चा होने वाला था। हमने उसको वहीं ढूंढा, वहीं उसकी मौत हुई, एक Starbrand के जैसे। एक माँ होने के नाते उसने अपने बच्चे को बचाना चाहा, वो उसने तुम्हें बचाने के लिए किया। तो वो कैप्टन को कहती है कि तुम मुझे यहाँ क्यों लेके आए हो? तो captain america उसको कहते हैं देखो हमें पता है तुम चुपके से जाती हो एलियन को हंट करने के लिए जो भी धरती पे आते हैं, जो कि अभी हमें स्टॉप करना होगा। तो Captain Marvel भी कहती हैं देखो जिसके पास भी Starbrand होता है वो एक वेपन के जैसे बन जाता है, या ऐसे भी कह सकते हैं कि सबसे शक्तिशाली स्पेस की तोप। हम तो तुम्हें बस ये बताना चाहते हैं कि तुम चाहे Starbrand रहो या ना रहो, तुम्हें ये पता होना चाहिए कि तुम हो कौन। तो वो कहती है क्या हम अंदर जा सकते हैं? मैं उन चीजों को पकड़ना चाहूंगी जो उन्होंने टच की होंगी। तो captain america कहते हैं हाँ क्यों नहीं, बट तभी उनके सामने वो डेथलॉक आ जाते हैं। वो कहते हैं Avengers हमें होप थी कि हम तुम्हें यहाँ ही ढूंढेंगे। तो captain america कहते हैं डेथलॉक्स, टाइम ट्रेवल करने वाले साइबोर्ग हत्यारे। तो वो कहते हैं हम तुम्हें नुकसान पहुंचाने नहीं आए, हम वैसे डेथलॉक नहीं है, तुम्हें घबराने की नीड नहीं है, हम भी तुम्हारे जैसे अच्छा काम करते हैं, हम भी अवेंजर टावर की सेवा में लगे हैं। इस समय हम यहाँ बहुत ही भयानक टाइम में आए हैं, हम इस युग के महान अवेंजर को ढूंढते हुए आए हैं। तो captain america कहते हैं ऐसा है तो हम दोनों तुम्हारी हेल्प करेंगे। तो वो कहता है माफ करना, हमने तुम दोनों की बात नहीं की। वो Starbrand के सामने झुक जाते हैं और कहते हैं हमने हजारों यूनिवर्स को पार किया एक स्टार को फॉलो करते हुए, एक ऐसा स्टार जो सभी का स्टार है, दी माइटी Starbrand. हम तुम्हारी शरण में आए हैं क्योंकि यहाँ हमारी वार्निंग को अनसुना नहीं किया जाएगा, जो कि चेतावनी है Death Hunters की। अभी वहाँ ghost goblin एक बॉम्ब फेंकता है तो डेथलॉक कहता है वो यहाँ पहुंच गए। वहाँ एक बड़ा सा धमाका होता है। तो यहाँ Captain Marvel कहती हैं ये सोल को जला देने वाला मुझे पहले भी फील हुआ है, जब हमारी फाइट हुई थी रॉबी के साथ, ये एक हेलफायर बॉम्ब था। तो captain america कहते हैं वो नदी की ओर चले गए हैं, तुम मेरी वेट मत करना कैरोल। तो Captain Marvel कहती हैं ठीक है मैं जाती हूँ। तो captain america कहते हैं ब्रांडी तुम यहीं रहना, और वो खुद भी वहां से चले जाते हैं। ब्रांडी देखती है कि उसके माँ का घर जल चुका है। तो यहाँ black skull और ghost goblin पहुंच जाते हैं एक डेथलॉक के पास। तो यहाँ ghost goblin कहता है मुझे लगता है मैंने हजार डेथलॉक को हेल में भेज दिया है, ये काम मैंने और मेरे नोगिन बॉम्ब ने किया है। तो स्कली तुम तो मेरा मुकाबला नहीं कर पाओगे। तो black skull उसको कहता है तुम्हारा खून करने का वे अलग है और मेरा अलग है, और वो एक डेथलॉक को पकड़ लेता है। अभी Captain Marvel उसको पीछे से आके पकड़ लेती हैं। वो कहता है हेलो मिस marvel या Captain Marvel या मेजर marvel या जो भी तुम्हें इस यूनिवर्स में कहते हैं। क्या तुम मुझसे पूछना नहीं चाहोगी कि मैं कौन हूँ? तो Captain Marvel कहती है, नहीं, तुमने मुझे सब कुछ तभी बता दिया जब तुमने मेरे दोस्तों को मारने की कोशिश की। तो यहाँ captain america भी black skull के साथ लड़ रहे होते हैं। वो कहते हैं, एडी ब्रॉक, क्या ये तुम हो? तुमने ये खुद के साथ क्या किया है? तो black skull कहता है, ओ, तुम अभी भी कितने स्लो हो, हमारी मुलाकात कितनी ही धरती पे हो चुकी है और वो हमेशा ही बहुत ऑकवर्ड होती हैं। मैं तो बस तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें खत्म कर करके बोर हो गया हूँ, चलो अभी लास्ट टाइम भी ये होने दो। वो captain america को पकड़ लेता है। तो कैप्टन कहते हैं, तुम तो रेड स्कल हो। अभी वहाँ डेथलॉक भी आते हैं और वो black skull पे हमला करते हैं। वो captain america को बताते हैं, ये तो वैसे black skull है, ये जिस धरती से आया है वहाँ हाइड्रा ने इसकी बॉडी में सिम्बियोट को घुसा दिया, बट आप कोई भी धरती से क्यों ना हो कैप्टन, आपके लिए फाइट में आना हमेशा ऑनर की बात होती है। तो captain america भी कहते हैं कि चाहे कोई भी धरती क्यों ना हो, ये रेड स्कल तो रेड स्कल ही रहता है। वो टिचाला को मैसेज भेजते हैं कि उन्हें Avengers चाहिए कैनस सिटी में। तो यहाँ एक डेथलॉक दूसरे डेथलॉक को कहता है, हमें अपने हंटर्स को 616 में नहीं भेजना चाहिए था, ये रियलिटी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो कहता है, क्या ये वाली सच में? मुझे तो नहीं लगता कि यहाँ के हीरो अभी इतने काबिल भी हैं, वो तो ऐसा लगता है कि जैसे अभी पूरी तरह पके भी नहीं है। अगर इस वाली धरती की बात करूं तो इसके अच्छे दिन पीछे रह गए हैं, जो कि लगता है कभी भी वापस नहीं आने वाले। तो वो सेकंड वाला डेथलॉक जवाब देता है, मुझे लगता है तुम अपना फेथ खो चुके हो भाई डेथलॉक, इस वर्ल्ड में जो एवोल्यूशन होने वाला है तुम उसको भाप ही नहीं पाए। यहाँ कैरोल डेनवर है जिसकी सीमा बढ़ती ही जा रही है, यहाँ फिनिक्स का दोबारा से एक नया जन्म हुआ है, यहाँ के ghost rider को भी बेहतरीन कॉस्मिक अवेयरनेस मिलने वाली है, यहाँ नमोर का भी राइज होने वाला है और जेन फोस्टर का पहले ही हो चुका है। तो वो डेथलॉक उसको जवाब देता है, क्या जेन और नमोर, तुम अपनी आंखें खोलो, तुम्हें पता है ना उन्होंने कितने यूनिवर्स को दोबारा से लिखा है, कितनी ही फिनिक्स, कितने ही ghost rider, कितने ही गॉड उन्होंने खत्म किए हैं। ये धरती तो पहले ही तबाही पे है, इसको कोई नहीं बचा सकता। तो सेकंड वाला डेथलॉक उसको जवाब देता है, बल्कि आंखें तो तुम्हें खोलनी चाहिए, तुमने कहा ना यही रियलिटी क्यों, जवाब तुम्हारे सामने है। वो लाइट को देखो जो आ चुकी है। तभी वहां Starbrand आती है। वो कहती है, मुझे किसी क्लेंटार की स्मेल आ रही है, नल के एक बास्टर्ड बच्चे की, एक सोल को चूस लेने वाले एलियन सिम्बियोट की, जिसको की आग से डर लगता है, और वो black skull को जला देती है। Captain america कहते हैं, ब्रांडी नहीं। तो यहाँ ghost goblin Captain Marvel को पीटते हुए कहता है, एक छोटी सी कैरोल को लगा था कि वो ghost goblin को रोक लेगी, मैं स्पिरिट ऑफ वेंजेंस की आत्माओं को खुद अपने हाथों से निकाल लेता हूँ, तो तुम देख सकती हो तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। बट तभी Starbrand उसको मुक्का जड़ते हुए कहती है, मुझे तो यहाँ बस हड्डियां दिख रही हैं जिसने मेरी माँ के घर को उड़ा दिया। तो ghost goblin कहता है, इस युग में एक Starbrand. तो black skull कहता है, इसके जैसे तो बचने ही नहीं चाहिए थे, इनको तो पहले ही जल जाना चाहिए था। तो गॉब्लिन कहता है, मुझे लगता है कि ये लास्ट बची है बट इसको पता नहीं है। तो black skull कहता है, हाँ तुम जाके बता क्यों नहीं देते। तो captain america Starbrand को कहते हैं, शांत हो जाओ। तो वो कहती है, मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मैंने उन मरे हुए डेथलॉक को सुना, मैं एक स्टार चाइल्ड हूँ, मैं पहले सनराइज के जितनी ओल्ड हूँ। तो Captain Marvel उसको कहती हैं, अगर तुम्हें मदद ही करनी है तो उन डेथ लॉक को किसी सेफ जगह पे ले जाओ। तो यहाँ black skull गोब्लिन को कहता है, मुझे ये Starbrand बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तुम्हारे पास राइडर के कितने स्कल बचे हैं? तो गॉब्लिन कहता है कि इतने बचे हैं कि ये कॉन्टिनेंट को हेल में पहुंचा देंगे। तो स्कल कहता है उनको यहीं फेंक दो, हम बाकियों के पास जाते हैं। तो ghost goblin कहता है हाँ क्यों नहीं, मैं और ले आऊंगा, और वो सभी बॉम्ब्स को फेंक देता है। Captain America कहते हैं ओह गॉड। तो Captain Marvel कहती हैं इस बार मैं जंप करने वाली हूँ ग्रेनेड पे, मैं इन सभी को पकड़ के जितनी ऊंचाई पे हो सके लेके जाऊंगी, तुम वो बच्ची को देखो। बट तभी सामने Starbrand आ जाती है। वो कहती है बच्ची खुद का ध्यान रख सकती है, और वो बॉम्ब्स को छीन लेती है। Captain Marvel कहती है ये तुम कर क्या रही हो? तो वो कहती है मैं वही कर रही हूँ जो मुझे Avengers ने करने को कहा है, मैं अपने माँ की बच्ची बन रही हूँ। वो उन बॉम्ब्स को जला देती है। तो यहाँ Captain Marvel कहती है उसने कर दिखाया, उसने उनको फटने से पहले ही जला दिया। Captain America कहते हैं मैं देख सकता हूँ कि वो जिंदा है। तो Captain Marvel कहती हैं ये इतने ज्यादा स्कल थे, भगवान ही जाने इस बच्ची में कितनी शक्ति है। तो Starbrand उनको कहती है वो दोनों तो भाग गए, बट मुझे स्मेल आ रही है कि और भी एलियन ने अटैक किया है Avengers माउंटेन पे। तुम सभी लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? क्या तुमने कभी एक छोटी बच्ची को Starbrand के साथ नहीं देखा? तो यहाँ हम देखते हैं कि वो पहले से बड़ी हो चुकी है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।